नमस्कार दोस्तो आपका हमारे आयरुवेदा उधार चैनल में हार्दिक स्वागत है नमस्कार दोस्तो आज हम अकीक टिश्टी के बारे में चर्शा करेंगे यह हिर्दय एवं मस्तिस्क को बल देने वाली तथा बात पित्त नाशक है इसके सेवन से बड़ी हुई तिल्ली एवं यकरत संबंदी विकार में आराम होता है यह बात रोग जन्य और नमाद मूर्चा, पुराना और सूखी खासी, सभी प्रकार के रक्त इस्त्राव, रक्त प्रदर, पुराना सुजाग, ब्रन यान की घाव, अश्मरी यान की पत्री को नश्ट करने में समर्थ है इसे नेत्रों में लगाने से नेत्र की जोती बरती है, इसके सेवन से वीरेगाला होता है और शरीर में कामोत पादक सक्ती बरती है भिन भिन अनपानों द्वारा यह अनेक रोगों को नश्ट करती है इसका सर्व साधारंग अनपान शहद है इसे शहद के साथ लेना अत्यंत लाबदायक माना गया है बात तत्था पीलिया विकारों के लिए इसका खस प्रियोग होता है थूप के साथ यदि खून आता हो तो उसे बंद करने के लिए इसका ब्यभार लाबदायक है अकीक के आव्यंतर प्रयोग के अलावा ब्रहाय स्पर्स भी दर्दय के रोगों में लाबकारी मनाए गया है इसी कारण अनेक फ्रदय रोगी अकीक का लाकेट बना कर पहनते हैं अकीक यह एक प्रकार का खनीच पत्थर है जो कि सफेद, लाल, नीला, पीला चार रंगों में आता है अकीक की पिष्टी को महीन कूट कपड़ छंग कर लगातार गुलाब जल में गोंटने से फिर इसे महीन कपले में च्छान कर सुखा करके बनाई जाती है यह पिष्टी काफी ठंडी होती है अकीक की पिष्टी रक्ति पित्प सारीर को ताप तथा बुखार की गर्मी हिर्दय की दुरवलता आदी में अतिन तिलाब दाएगे अकीक पिष्टी बैद्यनाथ, पातांजली, दूद्पावेश्वर, जागरती, श्री धन्मंतरी आदी ब्रांडों में उपलब्द है जो की आप अपने नजदी की आईरवेदिक मेडिकल इवं ओनलाइन माध्यम से मगा सकते हैं दोस्तों अगर आप अन्य आईरवेदिक दवाईयों की जानकारी चाहते हैं तो करपया आईरवेदिक उधार की प्लेलिस्ट को अब अच्छे देखें अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो दोस्तों करपया से लाइक करें और साथ ही इस चैनल को सब्सक्राइब करें